तो गाइस यार लास्ट टाइम आप लोगों को याद होगा कि लावा गॉड ने अपने बेटे यानी कि जूनियर लावा गॉड को बुलाया था, जो कि यार बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। हमने यहाँ पे एक मैजिकल स्टोन ढूंढा था जिससे कि हमारा बेहोश पड़ा आइस गॉड जिंदा हो सके, लेकिन वो छोटा वाला जूनियर लावा गॉड वो मैजिकल स्टोन चुरा के भाग चुका है। और गाइस ये देखो, ये लावा गॉड अभी भी मानने को राजी नहीं हो रहा कि हम इसकी बैंड बजा के ही रहेंगे। हो, मेरा छोटा बेटा यानी कि मेरा जूनियर लावा गॉड पूरे धरती को खत्म कर देगा। हो।
मेरे डैडी ने बोला है कि पूरी पृथ्वी को खत्म करना है, सभी लोगों को खत्म करना है। हट जाओ मेरे सामने, गाड़ी चलाने की तुम्हारी इतनी हिम्मत। ये ले, ट्रक को भी खत्म कर दूंगा, मेरे सामने जो भी आएगा मैं उनको खत्म कर दूंगा। ट्रक हवा में उड़ गई। और मेरे पास ये मैजिकल स्टोन भी आ चुका है और अब मैं इस मैजिकल स्टोन को हमेशा हमेशा के लिए एक ऐसी जगह पे छुपा दूंगा जहां पे कोई भी इंसान नहीं पहुंच पाएगा। मेरे डैडी ने बोला है कि अगर ये मैजिकल स्टोन उन लोगों के हाथ लगा तो आइस गॉड जिंदा हो जाएगा, जो कि मैं बिल्कुल नहीं चाहता। <laughs> मैं सभी लोगों को खत्म कर दूंगा, स्पेशली इस ट्रक को। मेरे सामने कैसे आया ये ले, बहुत मजा आ गया। <laughs> मैं सबको खत्म कर दूंगा, हट जाओ मेरे रास्ते से, मेरे सामने जो भी आएगा वो नहीं बच पाएगा। <laughs> अब फटाफट से कोई एक ऐसी जगह ढूंढनी पड़ेगी जहां पे मैं ये स्टोन छुपा सकूं। <laughs> मजा आएगा।
अरे अरे अरे, ये तो मेरे ख्याल से मेरे पापा हैं। मैं तो यार पृथ्वी पे पहुंच चुका हूं और मेरे फादर यानी कि मेरे डैड मिल चुके हैं। मजा ही आ गया। लेकिन मेरे डैड यहाँ पे कर क्या रहे हैं, जाके पता करना होगा। अरे franklin भैया यार मेरे को तो समझ ही नहीं आ रहा यार, इस लावा गॉड की तो यार बैंड बजानी ही पड़ेगी। इसने यार अपने छोटे बेटे यानी कि यार जूनियर लावा गॉड को बुला लिया। ये ले, मौसम चेंज कर दिया, तुम लोगों को अब मैं सबक सिखाऊंगा। अरे नहीं यार, इस लावा गॉड पे तो यार मेरे को बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है। ये देखो यार, इसने ये मौसम क्यों खराब कर दिया। अरे हाँ यार सही बात, मेरे को भी समझ नहीं आ रहा। अरे रुको यार, अभी मैं एक ऐसी ड्राइंग बनाऊंगा और एक ऐसा कैरेक्टर मैं जिंदा कर दूंगा जो कि यार इन लोगों की छुट्टी कर देगा। ओए तू तो यार सही में बहुत ज्यादा कमाल कर रहा है यार shinchan, तू ऐसी लगा रहा है। और अब सबर, लेकिन यार shinchan तू बनाना क्या चाहता है? अरे यार इस बार मैं एक ऐसी ऐसी चीज बनाऊंगा, यानी कि यार एक ऐसा खतरनाक वाला सुपर हीरो बनाऊंगा जो कि यार लावा गॉड और साथ में जूनियर लावा गॉड यार मतलब सबकी ही बैंड बजा देगा। ओए भाषा तू क्या बनाना चाह रहा है यार, उसका नाम तो बता दे। अरे यार मेरे को भी यार समझ नहीं आ रहा। अरे हाँ यार मुझे भी समझ नहीं आ रहा। अरे यार हमारे hulk को तो यार समझ में आ जाना चाहिए, क्योंकि गाइस ये एक तरीके का hulk ही है, लेकिन यार बहुत ज्यादा पावरफुल। अरे क्या बोल रहे हैं यार shinchan, तू यार hulk बना रहा है क्या? अरे हाँ यार मैं यार hulk बना रहा हूँ, वो भी यार सिंघो वाला। ओए यार कैसी बातें कर रहा है यार, तू hulk बना रहा है shinchan? अरे हाँ यार franklin भैया, लेकिन यार मेरे को नहीं लगा था यार ये hulk होगा। अरे आयरन मैन अंकल यार ये hulk ही है। ये देखो यार मैंने यार इसका आउटलाइन जो है वो तैयार कर लिया है। अब मैं फटाफट से यार इसका फाइनल वाला आउटलाइन तैयार कर लेता हूँ। अबे बहुत बार सही बात है यार, ये तो यार काफी ज्यादा तगड़ा लग रहा है। अरे franklin भैया देखना यार, अभी इसका जो आउटलाइन हो जाएगा ना तो उसके बाद ये बहुत ज्यादा प्यारा लगेगा। ये देखो गाइस फाइनली मैंने आउटलाइन स्टार्ट कर दिया है। रफ स्केचिंग तो मैंने ऑलरेडी कर ली थी। ये देखो यार फाइनली इसके सींग यानी कि जो हॉर्न्स होते हैं वो भी मैंने बना दिया। और अब बहुत बार ये तो यार बहुत ज्यादा ही तगड़ा लग रहा है, एक ऐसा hulk जिसकी यार सींगें होती है। अरे हाँ यार सारी पावर इसकी सींगों में ही तो छुपी है। अरे भाई यार क्या बात कर रहा है। अरे हाँ यार hulk,
ये बहुत ज्यादा पावरफुल है और साथ में यार इसका साइज यार इतना ज्यादा बड़ा, इतना ज्यादा बड़ा कि यार हम लोग तो यार इसके सामने बहुत ज्यादा छोटे लगेंगे। अरे भाई साहब काला कलर क्यों कर रहा है? अरे मैं तो यार टेस्टिंग कर रहा था यार, इसमें काला कलर नहीं होगा, इसमें तो यार होने वाला है ग्रीन कलर। अरे भाई साहब सही बात है, ग्रीन तो तगड़ा लगेगा। अरे हाँ यार shinchan तू ग्रीन कर या फिर पिंक। अरे नहीं पिंक नहीं करूंगा यार, hulk में तो हमेशा ही ग्रीन कलर होता है। अरे भाई साहब इसकी यार ये क्या क्या बना रहा भाई तू, मेरे को तो समझ नहीं आ रहा। अरे ये इसकी दांते हैं यार, बहुत ज्यादा खतरनाक लग रही है ना।
अरे हाँ यार सही बात है। अरे हाँ ये तो यार तूने काफी खतरनाक बना दिया। ओ my God green colour करता है ये hulk लग रहा है।
अरे हाँ यार मैंने बोला था ना hulk ये तेरे से भी ज्यादा पावरफुल होगा। अरे भाई साहब सही बात है यार, ये तो यार काफी तगड़ा लग रहा है।
अरे हाँ यार मेरे को तो यार लगा नहीं था कि यार तू इतना तगड़ा वाला ड्राइंग क्रिएट कर देगा।
अरे हाँ यार आयरन मैन अंकल यार ये बहुत ज्यादा तगड़ा है गाइस। ये देखो यार आंखें भी लाल कर दी मैंने। अब फाइनली इसमें शेडो वगैरह डाल देते हैं और फाइनल शेडिंग करने के बाद ये रियल लाइफ में आ जाएगा, वो भी यार काफी ज्यादा जाइंट यानी कि बहुत ज्यादा बड़ा होगा साइज में। अबे भाई साहब क्या ही बात कर रहे हैं यार,
एक बार ये रियल लाइफ में आएगा उसके बाद देखेंगे कि ये सही में यार पावरफुल है कि नहीं।
अरे हाँ यार shinchan इसमें तू कोई यार पावर वगैरह लगाएगा कि नहीं? अरे इसमें यार बहुत सारी पावर है यार, इसके पास खतरनाक वाली रेड लेजर है जो कि यार सबकी यूं छुट्टी कर देगी।
अरे भाई साहब क्या बात कर रहा है, अरे ये तो यार बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है।
अरे franklin भैया अभी देखना यार इसमें फाइनल जो मैं यहाँ पे शेडिंग डालूंगा उसके बाद तो यार ये काफी ज्यादा भयंकर और रियल लगेगा।
अरे भाई साहब वैसे ये रियल तो मेरे को अभी से लग रहा है।
अरे गाइस यार आप लोग यार क्यों खाली बैठे हो, फटाफट से यार वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद comment सेक्शन में यार नेक्स्ट पार्ट तो लिखना ही, क्योंकि यार अभी तो ये पार्ट चल रहा है, इसके बाद नेक्स्ट पार्ट में तो और मजा आएगा। लेकिन फाइनली ये देखो गाइस अभी तो यार मैंने यहाँ पे यार बहुत बढ़िया तरीके से बना दिया। फटाफट से इसको रियल लाइफ में देख लेते हैं।
अरे भाई साहब रियल लाइफ में आएगा क्या?
अरे हाँ 3 2 1 let's go.
हाँ मेरे को किसने बुलाया है, जल्दी बताओ जल्दी, मेरे को किसने बुलाया है?
अरे यार तुम्हें तो यार मैंने बुलाया, मेरा नाम है shinchan यार, तुम्हें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट काम करना है, प्लीज यार हमारी मदद करो।
अरे तुम्हें रोने की जरूरत नहीं है, मैं तुम्हारे मदद के लिए ही आया हूँ। मेरा नाम है सींगों वाला hulk.
अरे सींगों वाला hulk?
हाँ तुम सींगों वाला hulk बोलो या फिर बोलो हॉर्न वाला hulk, यानी कि सींग वाला hulk. और मेरी बहुत ज्यादा खतरनाक वाली शक्तियां मेरे पास है जो कि यार इन सींगों में है।
अरे यार तुम्हें यार बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट काम करना है इस वाली दुनिया यानी कि यार पृथ्वी पे बहुत खतरनाक खतरनाक यार जायंट्स आ गए हैं, यानी कि यार लावा गॉड आ गया है और साथ में यार उसका छोटा वाला बेटा यानी कि यार जूनियर लावा गॉड जो कि यार बहुत ज्यादा तबाही मचा रहा है और साथ में यार वो हमारा मैजिकल स्टोन लेके भाग गया जो कि यार हमारे आइस गॉड को जिंदा करेगा। तो तुम्हें जाना है, उसकी छुट्टी करनी है, लावा गॉड की भी छुट्टी करनी है।
अरे क्या बोल रहे हो, ये तो बहुत ही ज्यादा आसान काम है, मेरे गुस्से के सामने कोई नहीं टिक सकता।
अरे वाह यार franklin भैया ये तो यार काफी ज्यादा गुस्से में आ गया। अरे franklin भैया मेरे को तो लगता है यार अब तो ये सबकी छुट्टी कर देगा।
तुम बताओ सबसे पहले मैं किसकी छुट्टी करूं?
अरे मेरे ख्याल से तो यार इस लावा गॉड की ही छुट्टी कर दो यार, इसको धूल चटा दो यार सींगों वाले hulk. अरे भाई साहब क्या ही बोल रहा है यार, लावा गॉड यार इसे यूं खत्म कर देगा। अरे नहीं मुझे नहीं लगता गाइस, आपको क्या लगता है कि यार दोनों की फाइट होगी तो यार कौन जीतेगा, लावा गॉड या फिर हमारा सींगों वाला hulk?
अरे भाई साहब मेरे ख्याल से तो यार लावा गॉड जीतेगा।
अरे नहीं यार
चौप यार तू ऐसे मत बोल यार, मेरे ख्याल से तो यार हमें shinchan के बनाए हुए कैरेक्टर पे भरोसा करना चाहिए और मेरे ख्याल से ये सींगों वाला hulk यार काफी ज्यादा पावरफुल है। अरे हाँ, तुम लोग मेरे पे भरोसा कर सकते हो। अब मैं जाता हूँ और तुम लोगों को अपनी पावर दिखाता हूँ। मेरी आंखें गुस्से से लाल हो गई है और मेरे सींगों में खतरनाक वाली पावर आ चुकी है और बिजली की पावर मेरे पास भर चुकी है मेरे शरीर में। मैं यूं खत्म कर दूंगा।
है, ये कौन सी बला है, ये कौन आ गया है? अरे <laughs> यहाँ पे कोई मदारी का खेल चल रहा है क्या? यहाँ पे सींग लगा के ये hulk मेरे सामने क्यों आ रहा है?
अरे मेरे को यार मदारी का खेल मत बोल, मैं खतरनाक वाला hulk हूँ और मेरे पास ये सींग है जो कि यार तेरी यूं छुट्टी कर देंगे।
क्या बोला?
अरे ये ले, मेरी पावर का अंदाजा नहीं है तेरे को। ये 3 2 1 बूम।
<laughs> ये कुछ नहीं है मेरे सामने।
अरे तेरी इतनी हिम्मत, ये ले रेड वाली लेजर से अब तेरे को यूं धूल चुटा दूंगा।
अरे नहीं, अरे नहीं, ये क्या कर रहा है?
<laughs> अब हंस के दिखा।
अरे नहीं, अरे नहीं, ये तो यार खतरनाक वाली लेजर चला रहा है।
अरे franklin भैया ये देखो यार, ये तो यार लावा गॉड लेजर से डर गया। अरे भाई साहब सही बात है यार, वो लावा गॉड तो यार लेजर के सामने ज्यादा टिक नहीं पा रहा, वो डर गया यार।
अरे तू मेरे पास आ रहा है, मैं तेरे को छोड़ूंगा नहीं। अरे मैं किसी से नहीं डरता, मैं तेरी छुट्टी करके ही रहूंगा। अभी रुक जा, मैं दोबारा से तेरे को लेजर खिलाता हूँ। <laughs> मेरे सामने तुम लोग इतनी ज्यादा चोड़ नहीं दिखा सकते। अब रुक जाओ, तुम्हारी मैं सारी एटीट्यूड, सारी शक्ति, सारी चोड़ को यूं खत्म कर दूंगा।
अरे franklin भैया मेरे को तो लगता है यार आज ये इसकी छुट्टी करके ही रहेगा।
अरे भाई साहब सही बात है, ये ले तेरी इतनी हिम्मत, तू मेरे दोस्तों को परेशान करेगा।
नहीं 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 नहीं, अरे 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 बचाओ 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 बचाओ।
अरे franklin भैया मेरे को तो लग रहा है यार अब तो ये हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा।
अरे अरे मैं तेरे को छोड़ूंगा नहीं, मेरा छोटा लावा जूनियर तेरे को खत्म कर देगा।
अरे उसे मैं ही खत्म कर दूंगा। अरे लावा गॉड ये ले, मैं तेरे सामने आ गया, अब मैं तेरे ऊपर लेजर से वार करूंगा यहीं से।
अरे नहीं, अरे नहीं, तू तो मेरे को खत्म कर रहा है, मेरी सारी पावर खत्म हो रही है। अरे नहीं, अरे नहीं, बचाओ। छोड़ूंगा नहीं मैं, छोड़ूंगा नहीं, छोड़ूंगा नहीं मैं तेरे को। तेरी इतनी हिम्मत, तू है कौन?
अरे मेरे बारे में जान के तेरे को कोई भी फायदा नहीं होगा।
अरे मेरा छोटा जूनियर आएगा तो तेरी बैंड बजा देगा।
<laughs> लेकिन उससे पहले मैं तेरे को खत्म कर दूंगा। आज मैं तेरी गर्दन और तेरी बॉडी को दोनों को अलग कर दूंगा।
नहीं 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 नहीं।
अरे franklin भैया मेरे ख्याल से तो यार उसकी गर्दन और साथ में यार उसकी बॉडी दोनों अलग हो जाएगी।
अरे भाषा पर क्या बोल रहा है, उसकी मुंडी अलग हो जाएगी। हाँ, मजा आ जाएगा। अब मैं तेरी मुंडी को यूं अलग कर दूंगा।
है, नहीं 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 नहीं, मैं तेरे को छोड़ूंगा नहीं।
अरे आप देखियो मेरा कमाल, मैं दोबारा से तेरे पे वार करूंगा। ये ले ये ले, मेरे को तूने कम समझा था क्या?
अरे नहीं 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 नहीं,
बचाओ। अरे franklin भैया आपने देखा, ये देखो यार इसकी मुंडी तो अलग हो गई।
अरे नहीं, ये क्या किया?
छोड़ूंगा नहीं मैं तेरे को, मेरा छोटा जूनियर आएगा तो तेरे को हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर देगा। तूने मेरे बॉडी को दो हिस्सों में तोड़ दिया, उनको दो हिस्सों में काट दिया, छोड़ूंगा नहीं।
अरे franklin भैया इसने तो कमाल कर दिया।
अरे जो भी गलत काम करता है उसका यही अंजाम होता है। ग्रीन गॉड ने बोला था कि तेरा अंजाम बुरा होगा।
अरे franklin भैया ये देखो यार ग्रीन गॉड भी तारीफ कर रहा है यार।
यहाँ पे मैं तो बच ही गया, अब मैं तुम लोगों की ऐसी वाट लगाऊंगा कि तुम लोग हमेशा जिंदगी भर याद रखोगे।
अरे नहीं franklin भैया यार ये दूसरा वाला लावा गॉड तो अभी बचा ही है।
अरे हाँ यार सही बात है यार, मेरे ख्याल से वो सींगों वाला hulk इसे भी खत्म कर देगा। सही बात है, सही बात है। क्या बोला, दूसरा वाला लावा गॉड बच गया है तो मैं अब इसे भी खत्म कर दूंगा। तेरी इतनी हिम्मत, तेरे एक लावा दोस्त को खत्म किया तो तेरे को समझ में नहीं आता क्या? ये देख इसकी मुंडी अलग कर दी मैंने।
हाँ छोड़ूंगा नहीं, तू मेरे पास क्यों आ रहा है? अब मैं तेरे को अपने अंदर कैद कर लूंगा।
अरे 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 ये क्या कर दिया तूने, मैं तो बच गया, तूने मेरे को अपने अंदर कैद करने की सोची, लेकिन अब देखियो मैं तेरे दोस्त के साथ भी वही काम करूंगा। इनफैक्ट मैं तो इसे हमेशा हमेशा के लिए खत्म ही कर दूंगा।
अरे क्या बोल रहा है franklin भैया, सुना आपने? अरे भाषा पर मैंने भी सुना यार, मेरे ख्याल से वो कह रहा है यार कि वो हमेशा हमेशा के लिए इस दूसरे लावा गॉड को यार खत्म कर देगा।
अरे अब ये ले, मैंने तेरे को खत्म करना शुरू कर दिया है।
अरे नहीं, ये क्या कर रहा है दोस्त, मेरे को बचा। अरे मैं तो खुद ही दो टुकड़ों में बट चुका हूँ, इसने मेरी मुंडी और मेरा शरीर अलग कर दिया। अरे नहीं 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 नहीं, अब ये मेरे को भी खत्म करने में लगा हुआ है। अरे बचाओ मेरे को, कोई तो बचाओ।
अरे आज मैं तेरे को हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर दूंगा।
अरे नहीं नहीं नहीं, मेरे को सब कुछ धुंधला दिख रहा है, बचाओ।
अरे चिंता मत कर, अब तेरे को कुछ भी नहीं दिखेगा।
अरे franklin भैया अब तो वो दूसरा वाला लावा गॉड हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। अरे हो यार मेरे को भी ऐसी लगता है। गाइस आप लोग फटाफट से यार comment सेक्शन में जल्दी जल्दी लिख दो यार हॉर्न hulk ओपी, यानी कि यार सींगों वाला hulk ओपी। अरे हाँ यार सही बात है यार, मजा आ रहा है shinchan मेरे को तो। अरे हाँ यार franklin भैया,
अरे भाई साहब ये देखो यार इसने तो यार इसे काटना पीटना शुरू कर दिया। अरे भाई साहब मेरे को तो लगता है ये लेजर से यूं इसको खत्म कर देगा। अरे बस अब थोड़ी देर की बात है, ये ले खत्म हो गया तू। हा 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 हा, मेरे सामने कोई नहीं टिक पाता।
अरे franklin भैया वो दूसरा वाला लावा गॉड हमेशा के लिए खत्म ही हो गया। अरे भाई साहब सही बात है यार, ये तो यार पहला वाला लावा गॉड थोड़ा सा बच गया यार, उसकी मुंडी ही अलग हुई है, लेकिन दूसरा वाला तो हमेशा के लिए गायब ही हो गया।
अरे मैंने बोला था मैं हूं सींगों वाला खतरनाक hulk, मेरे सामने कोई नहीं टिक सकता। हा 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 हा, तुम लोगों ने मेरे को क्या सोचा था? अभी तो यार इस लावा गॉड को भी मैं हमेशा हमेशा के लिए खत्म करूंगा। अभी तो इसकी मुंडी ही अलग की है मैंने।
अरे यार सींग वाले hulk यानी कि यार हॉर्न hulk, यार फटाफट से यार तू ध्यान दे यार मेरी बात को सुन।
अरे जल्दी बोलो, मैं सबकी बातों को सुन सकता हूँ।
अरे यार यहाँ पे यार एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, यहाँ पे छोटा वाला जो जूनियर लावा गॉड है उसके पास यार एक खास एक बेहद कीमती चीज है, यानी कि यार एक मैजिकल स्टोन है जो कि यार आइस गॉड को जिंदा कर देगा। वो चुरा के भाग चुका है, फटाफट से उसके पीछे जाओ।
अरे ठीक है ठीक है, मैं जाता हूँ।
अरे franklin भैया यार ये देखो यार अब तो हमारा हॉर्न hulk जाएगा उसके पीछे।
अरे हाँ, लेकिन याद रखियो मेरा जूनियर लावा गॉड तेरे को हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर देगा।
मेरे में उतनी शक्ति नहीं थी, लेकिन मेरे बेटे में बहुत खतरनाक शक्तियां हैं। वो तेरी छुट्टी कर देगा, तेरी बैंड बजा देगा।
अरे ये तेरी गलत फहमी है, तू अभी हमेशा हमेशा के लिए खत्म होने वाला है, फिर भी तेरी अकल ठिकाने नहीं आई।
अरे अकल की बात तो मत कर, क्योंकि मेरा छोटा जूनियर लावा गॉड तुम लोगों की अकल ठिकाने लगा देगा।
अरे चिंता मत करो, मैं तेरे जूनियर लावा गॉड की भी पुंगी बजा दूंगा।
अरे franklin भैया ये तो यार हमारा सींगो वाला hulk जा रहा है। ओ my God guys, अब तो यार ये तहलका मचाएगा।
अरे मेरे सामने तुम लोगों ने ये फैक्ट्रियां क्यों ओपन की?
अरे हमने नहीं ओपन किया, अरे franklin भैया ये भी गुस्सा है काफी ज्यादा।
मैं सबको तबाह कर दूंगा।
अरे हाँ यार सही बात है shinchan, मेरे को लगता है यार इस बार तो ये काम करके ही आएगा। अरे हाँ यार मेरे को भी ऐसा ही लगता है यार, क्योंकि गाइस ये देखो यार ये तो यार काफी खतरनाक वाला लावा गॉड से भी यार बहुत ज्यादा तगड़ा एक हम लोगों ने यार क्रिएचर यानी कि एक सुपर हीरो बनाया जिसका नाम है हॉर्न hulk यानी कि सिंगो वाला hulk. और अब भाई वो जा रहा है यार, आराम से उसे जाने देते हैं। अरे हाँ यार सही बात है।
अरे वाह, अरे वाह, मेरे को तो जगह मिल गई, मजा आ गया, मजा आ गया। अब तो मैं ये जादुई पत्थर यहीं छुपा दूंगा और किसी को पता तक नहीं चलेगा कि ये दुनिया की सबसे ऊंची वाली बिल्डिंग के ऊपर है। <laughs> ओ my God, अब रात भी हो चुकी है और अब किसी को नहीं पता चलेगा। मैं अपने डैडी को प्यार से, आराम से और चुपके से बताऊंगा कि मैंने कितनी बढ़िया जगह पे ये कीमती पत्थर छुपा दिया है। <laughs> और यहाँ तो यार एक झूला भी लगा है, क्या मैं ये झूला झूल लूँ? नहीं नहीं नहीं, मेरे ख्याल से ये गलत वक्त है झूला झूलने का। कोई बात नहीं, एक काम करता हूँ, इस पत्थर को यहीं पे छुपा देता हूँ। <laughs> मैंने पत्थर रख दिया, मेरा काम हो गया, मेरा काम हो गया। <laughs> अब मैं इस बिल्डिंग से कूद जाता हूँ। 3 2 1 बूम। <laughs> अब मैं थोड़ी सी मस्ती कर लेता हूँ। क्यों ना मैं यहाँ पे जितने भी स्ट्रीट लाइट्स हैं सबको फोड़ दूँ, सबको तबाह कर दूँ, लोगों के घर भी तबाह कर दूँ। <laughs> मेरे डैडी लावा गॉड ने तो आखिर यही बोला था कि सब लोगों को तबाह कर दे, सबके घरों को तबाह कर दे और सभी लोगों की बैंड बजा दे। <laughs> और मैं वही कर रहा हूँ। अरे नहीं, ये काम फंस गया, अरे नहीं बचाओ, अरे बिल्डिंग के अंदर फंस गया, अरे बचाओ, बाल बाल बचा। यहाँ पे तो मेरे डैडी आते भी नहीं बचाने। कोई बात नहीं, आज मैंने बहुत अच्छा काम किया, उस पत्थर को भी छुपा दिया हमेशा हमेशा के लिए। और यहाँ पे जितने भी स्ट्रीट लाइट्स हैं सबको फोड़ फाड़ दूंगा। अरे मेरे सामने आओ देशवासियों, पृथ्वीवासियों, मेरे सामने आओ, कोई आता क्यों नहीं? सब डर के छुप गए घर में। <laughs> मजा आ रहा है, मैं तो ऐसे ही खेलता हूँ, मैं अपने घर पे भी ऐसे ही फोड़ फाड़ करता हूँ। <laughs> बहुत मजा आ रहा है। अगर मेरे सामने वो आइस गॉड भी आता तो मैं उसकी पुंगी बजा देता। मेरे से ज्यादा ताकतवर कोई पैदा नहीं हुआ है। चलो अब समुद्र के किनारे जाता हूँ।
ये समुद्र तो बड़ा अच्छा है, यहाँ के नज़ारे भी अच्छे हैं, मैं इसमें भी तहलका मचाऊं तो बहुत मजा आएगा। मैं यहाँ पे अब हमेशा हमेशा के लिए तैरूंगा और ये दुनिया आज से मेरी, मेरी और मेरे पापा की और मेरे परिवार की, और इसके अलावा यहाँ पे इस दुनिया में कोई नहीं रहेगा। मजा आ रहा है मेरे को तो। बहुत मजा।
अरे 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 मेरे को समझ नहीं आ रहा यार, मैं पापा के पास यहाँ से जा सकता हूँ, कहाँ से जाऊँ यार, इधर से रास्ता तो है नहीं। अरे हाँ मेरे ख्याल से इधर से रास्ता है। अरे अरे डैडी डैडी मेरी आवाज़ आ रही है क्या? अरे नहीं, मुझे लगता है यार वो मेरी आवाज़ नहीं सुन पा रहे क्योंकि मैं हूँ ही इतना पिद्दी, लेकिन मैं हूँ वैसे जिद्दी। अरे पापा पापा डैडी डैडी, अरे नहीं ये तो यार मेरी आवाज़ ही नहीं सुन रहे। अरे शांत बच्चे शांत, तेरी आवाज़ मैं सुन सकता हूँ बेटे। अरे तो यार आपने बोला क्यों नहीं, पहले ही बोल देते। अरे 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 कोई बात नहीं कोई बात नहीं बच्चे, मेरे को ये बता तू पृथ्वी पे क्यों आया? अरे डैडी मैं आपको ढूंढता ढूंढता आ गया, अब मेरे को जल्दी बताओ कि मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ। अरे बेटे जब तू आ ही गया है तो मैं तेरे को एक इंपॉर्टेंट काम बताता हूँ। यहाँ पे बहुत सारे बहुत सारे टाइटन्स आ गए हैं जो कि काफी खतरनाक है, जैसे कि लावा गॉड वगैरह। अरे डैडी ये तो यार छोटी बात है, मेरे को कुछ बड़ी चीज बताओ, लावा गॉड को तो मैं यूं खत्म कर दूंगा। अरे नहीं बेटे, यहाँ पे बहुत खतरनाक खतरनाक लावा गॉड है, जैसे कि वो छोटा वाला जूनियर लावा गॉड। तो अब तुम्हारा काम है कि उस जूनियर लावा गॉड के पास जाओ और उसके पास हमारा एक कीमती पत्थर है, उस पत्थर को उससे फटाफट से छीन के वापस ले आओ हमारे पास। अरे डैडी ये तो बहुत छोटी सी बात है, अभी मैं फटाफट से जाता हूँ। यहाँ पे वैसे मैंने एक लावा गॉड को देखा जिसकी मुंडी अलग हो रखी है। अरे बेटे वो हमारे ही टीम के एक सुपर हीरो का कारनामा है जो कि बहुत ज्यादा पावरफुल है। अरे डैडी मेरे को उससे मिलना है। अरे चिंता मत करो, तुम्हें वो जरूर मिलेगा। अरे डैडी आज मैं सबको दिखा दूंगा कि मैं कितना पावरफुल हूँ और जूनियर लावा गॉड की मैं बैंड यूं बजा दूंगा। अरे ठीक है बेटे जल्दी जा। <laughs> ये रहा जूनियर लावा गॉड, मेरे को तो बड़ी आसानी से मिल गया। <laughs> अभी मैं इसके पीछे जाता हूँ चुपके से और इसकी बैंड बजा देता हूँ। अरे ये तो यार किसी चीज का नजारा देख रहा है।
अरे कौन है मेरे पीछे?
अरे पीछे मुड़ के तो देख।
अरे मेरे पीछे कौन है जल्दी बता, आज मैं तेरे को हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर दूंगा। मेरे सामने तेरे आने की इतनी हिम्मत।
अरे तू एक बार पीछे मुड़ के तो देख, खत्म तो मैं तेरे को कर दूंगा।
क्या मेरे से फालतू बोलेगा? रुक जा, मैं अब तो तेरी बैंड बजा के रहूंगा। कौन है जो जूनियर लावा गॉड के सामने फालतू बोल रहा है? अरे नहीं, तू तो जूनियर ग्रीन गॉड है।
अरे इसलिए तो बोला था पहले ही, तू अगर देख लेता तो तू डर के भाग जाता
है। मेरे पास तेरे से ज्यादा पावर है, ये ले बूम।
<laughs> मैं तो तेरी इन घटिया छोटी मोटी पावर से नहीं डरता
है। क्या बोला? रुक जा, अभी मैं तेरे को खत्म करता हूँ।
अरे नहीं नहीं नहीं, ये क्या किया तूने?
<laughs> देखा, तेरे को यूं एक ही चुटकी में खत्म कर दिया ना।
अरे क्या बोल रहा है, ये तो बच्चों की पावर्स हैं।
है क्या बोला? क्या बोला? मेरी पावर्स को बच्चों की पावर्स बोलेगा? अब मैं तेरी छुट्टी कर दूंगा।
अरे वो तो तू पहले भी नहीं कर सका तो अब क्या करेगा? अब फटाफट से मुझे वो जादुई स्टोन दे दे जो तूने छुपा के रखा है।
मेरे पास कोई भी जादुई स्टोन नहीं है, समझा क्या?
अरे जूनियर लावा गॉड मुझसे चालाकी मत कर और फटाफट से वो मैजिकल स्टोन दे दे।
अरे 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 मेरे पास नहीं है, जब मैंने बोला ना।
वो मेरे से खो गया।
अरे तेरी इतनी हिम्मत, मेरे सामने ये एक्टिंग मत कर।
अरे मैं सही बता रहा हूँ तेरे को। अरे बड़ा भाई मतलब छोटा भाई, अरे जो भी समझना समझ ले, छोटा भाई समझ के ही बोल रहा हूँ मैं तेरे को।
अरे तेरी इतनी हिम्मत, अब ये जूनियर ग्रीन गॉड तेरी बैंड बजा देगा, यानी कि जूनियर लावा गॉड को खत्म कर देगा। अरे ये किसकी आवाज आ रही है? Junior green god, junior lava god. अरे वाह अरे वाह, अब तो मेरा काम हो गया। अब तो यार मैं इस जूनियर लावा गॉड से वो मैजिकल पत्थर ले लूंगा।
<laughs> मेरे पास नहीं है ना जूनियर ग्रीन गॉड, मैंने बोला ना तेरे को।
अरे ये तो जूनियर ग्रीन गॉड से बात कर रहा, थोड़ा और पास आ जाता हूँ।
है ये मेरे पीछे कौन आ गया?
ओ मेरा नाम है सिंगो वाला hulk.
अरे क्या बोला सिंगो वाला hulk, मैं तेरे को छोड़ूंगा नहीं।
अरे क्या बोला, मैं बहुत खतरनाक दिखता हूँ, पास से देख।
अरे क्या बोला, तू खतरनाक दिखता है, सॉरी सॉरी, माफ कर दे मेरे को।
अरे अरे कोई बात नहीं बच्चे, तू तो यार बहुत फालतू बोलता था कि मैं सबको खत्म कर दूंगा, मैंने सुना है।
अरे मैंने तो कुछ बोला ही नहीं।
अरे हाँ सही बात है, ये बहुत फालतू बोलता था, मेरे को भी ये बहुत बड़ी बड़ी धमकियां दे रहा था।
नहीं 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 ग्रीन गॉड, मैंने तेरे को भी धमकी नहीं दी, और साथ में सिंह वाले hulk, मैंने तेरे को भी कोई धमकी नहीं दी।
अरे franklin भैया यार मेरे को तो समझ नहीं आ रहा यार, अब हम करें तो करें क्या? अरे भाई साहब सही बात है यार, मेरे को भी समझ नहीं आ रहा। अरे यार मेरे ख्याल से यार अब एक ही काम कर सकते हैं, क्योंकि यार यहाँ पे बहुत ज्यादा अंधेरा हो चुका है और हम लोगों को यार कोई भी क्लू नहीं मिल रहा कि हमारा मैजिकल स्टोन कहाँ है। और साथ में यार हमारा जो खतरनाक वाला सींगों वाला hulk था वो भी यार यहाँ से चला गया है। मेरे ख्याल से वो जूनियर लावा गॉड के पीछे ही गया होगा। तो एक काम कर आयरन मैन, तू ही यार जाके कुछ यहाँ पे हमारी हेल्प करने की कोशिश कर, यानी कि यार जाके ढूंढ, कुछ ना कुछ यार तेरे को जरूर दिखेगा, कुछ ना कुछ पता चलेगा।
अरे हाँ यार वैसे तू बोल तो सही रहा है।
तो यार एक काम करता हूँ, फटाफट से यार अपने रॉकेट बूस्टर्स को यार एक्टिवेट कर लेता हूँ और जाता हूँ आसमान की सवारी करने। अरे यार आसमान की सवारी नहीं यार, तुम्हें यार वो सिंगो वाले hulk को ढूंढना है और साथ में जूनियर लावा गॉड को भी। और आप भाषा ढंग से ढूंढ लियो आयरन मैन। अरे हाँ यार चिंता मत करो यार, तुम लोगों के यार मैं उम्मीदों पे यार पानी नहीं फेरने वाला। अरे ओ my God, ये देखो यार इसकी जितनी बेइज्जती करो वो कम है।
क्या बोला बेइज्जती करो, मैं तेरे को छोड़ूंगा नहीं।
अरे अब तूने मेरे को गुस्सा दिला दिया, अब देख मैं क्या करूंगा। 3 2 1 ये ले फायर खा।
<laughs> आग से तो मेरे को पावर मिलती है।
अरे क्या बोला? अरे नहीं यार मैंने गलती कर दी।
अरे यार आयरन मैन भी यार क्या करता है यार, उसको फायर से यार खत्म करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन यार उससे तो यार उल्टा उसकी पावर बढ़ जाती है।
अरे यार चिंता मत करो यार, आगे से नहीं करूंगा यार shinchan. अरे यार मेरे को तो यार आसपास कुछ भी नहीं दिख रहा यार, लेकिन ये शहर कितना बढ़िया लगता है गाइस। यार इस शहर के लिए तो यार लाइक बनता है यार, रात को ये शहर तो यार और भी ज्यादा अमेजिंग चमकता है, दिखता है। और लेकिन यार मेरे को एक चीज नहीं दिखता है, यानी कि वो खतरनाक वाला जूनियर लावा गॉड और साथ में हमारा दोस्त, हमारा साथी, हमारा यार, यानी कि वो खतरनाक वाला सींगों वाला hulk, जो कि यार हमारा काफी बढ़िया दोस्त है। अरे यार shinchan मेरे को तो यार समझ नहीं आ रहा कि अब कितना टाइम लगेगा, क्योंकि यार अभी हमारा आयरन मैन तो यार ढूंढने गया उन सभी लोगों को। तो गाइस तब तक यार आप लोग यार फटाफट से comment सेक्शन में जल्दी से नेक्स्ट पार्ट लिखो, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वाले एपिसोड में।